तो Hello friends Welcome back to our channel दोस्तों जैसा मैंने कहा था कि Second Shift का भी analysis मेरे वीडियो चैनल पर आएगा लेकिन आप लोगों में बहुत लोगों ने चैनल के वीडियो को तो देखा है बहुत अच्छे देखा है लेकिन चैनल को भी ना सबस्क्राइब किये चले गए हैं दोस्तों ये अच्छी गया था उसमें computer question नहीं मिल पाए तो इसमें मैंने computer का पहले question लिख दिया है कि computer में क्या क्या था देखिए computer का level जो था overall easy था ठीक है Excel और word से question पूछे जा रहे हैं आपका powerpoint यानि PPT से question नहीं आये थे 6-7 question आपका Excel से और word से था मतलब easy ही समझे इसको ठीक है और internet से 5 question थे और आप नीचे आएंगे तो input output से आपको 6-7 question मिलेगा और formatting से भी आपको question मिलेगा देखिए जैसे इस type का question आपको चार option दे दिया गया है और उसमें पुछा गया है overall बहुत easy आया था इसमें blood relation से दो question थे sitting एरेजमेंट से 2-3 question थे order and ranking से भी एक question था लेकिन जो है यह आपका plus point है कि अगर आप एक puzzle solve करते हैं तो आप अगर puzzle को सही सही solve कर लेते हैं तो आपका 4-5 question गलत नहीं होगा और distance and direction से दो question थे coding decoding से भी shift में दो question थे analogy की बात करें तो analogy आपका जो होता है ratio जैसे लकड़ी दिया सोफा दिया हुआ furniture फिर आपका दे दिया मालिया cycle is to क्या तो मतलब ही लोहा इस type का दिया था analogy में question और आपका calendar से भी एक question था इसमें भी बात करेंगे math की math का level easy था जिन्नोंने बताया उनके according percentage के दो question आया थे बहुत easy बता रहे थे और compound interest के दो question थे उसमें थोड़ा प्राब्लम हुए उनको और simple interest की बात करें तो एक question था easy था train से भी question था profit and last से भी question था mixture से question था mixture मतलब ratio type का दिया हुआ था और partnership से भी इस shift में एक question आया हुआ था ratio based एक question आया हुआ था देखिए इसमें भी time and work और boat and stream से भी question नहीं आया थे इस shift में भी तो most probably कल वाले shift में भी आपके यही pattern होगा देखिए अब हम GS की बात करें तो GS में सुबह वाले shift में आपका 7-8 question current affair से पूछा था लेकिन इसमें 2-3 question के वाल पूछा था वो भी आपका 2021 का current affair था science से question थे दो-दो question आपके physics, chemistry और bio से देखिए pet question मतलब pet question मतलब जो arm question होते हैं बहुत ही easy question वो आये थे science में अब geography की बात करने तो उससे भी एक question था इसमें no history मतलब history के question नहीं थे constitution के दो question थे और एक article भी था इसमें जो match करने के लिए था और वो किस से related था ग्राम पंचायद से related था और एक question जैसे दिया हुआ था ग्राम नयाले से related question था और 243 के जितने parts हैं आपके उनको match कराने का question था अब English की बात करें तो English का level जो था वो भी easy to moderate कह सकते हैं उसको इसमें भी दो पैसे जाया हुआ था आपका एक easy था moderate था और एक easy था यह moderate वाला जो था वो global warming पर था और एक ethics के लिए उस पर था तो बात करें English के तो यह easy to moderate था idioms आपके इसमें दो से तीन आया थे बहुत ही easy और close test आपके थे यह भी बहुत easy था opposite sentence based question पूछे गये थे मतलब जो sentence based opposite होते हैं एक sentence में दे दिया और कोई opposite word और सरी कोई word दे दिया और उसका opposite पूछ लिया या synonyms पूछ लिया और चार option देखिए इस type का आपका question था बाक error detection में आपको मिलता होगा तो error detection में क्या होता है कि एक option डिवाला रहता है no error का तो इसमें क्या है कि no error का option ही खतम कर दिये हैं मतलब उस sentence में कोई ना कोई error है जो आपको ढूंडना है तो यह एक तरीके से plus point की है चलिए next question next देखते हैं one word substitute substitution से तीन से चार question थे sentence replacement से भी question आय दिया गया और उसके जगहां पर एक बोल्ड लेटर दे दिया गया तीन से चार वर्ड बोल्ड में करके और उसको आपको replace करना था option के recording बाकी आ जाते हम लोग लास्ट में टाइपिंग में अब टाइपिंग में आपका बहुत कमेंट आया इसके पहले वीडियो पे और जो हुआ है एक लाइन में 24 से 25 वर्ड वो बता रहा है और बाकी जो कमेंट लोग किये हैं 34 34 वर्ड बोले हैं वो आपका जो होगा देखा जाएगा देखिए इसमें क्या है नो हाइलाइट टेस्ट जैसे आप टाइपिंग अगर कहीं पर सीखते होंगे या करते होंगे तो उस में कोई हाइलाइटर बर नहीं रहेगा जो स्प्सफिक शो करेगा कि आप यह वर्ड यह यह लिटर टाइप कर रहे हैं तो ऐसा कुछ नहीं है और सुनिए माउस से आपको scroll करना है, मतलब अगर आप सोच रहे हैं कि arrow की काम करेगा, तो इसमें arrow की काम नहीं करेगा, इनके advisory में भी लिखा हुआ था, तो आप mouse से scroll करेंगे, और सुनिए, जैसे एक line आपका खतम हो गया ना, तो एक line खतम होने के बाद आप सोचेंगे कि वो नीचे आ जाएगा तो नीचे नहीं आएगा, आप type करते जाएगे, उसके थोड़े देर बाद वो उपर चला जाएगा, ठीक है, तो इससे आपको बहुत ही distraction होगा, typing करते समय, तो बस आपको क्या करना है, concentrate होके, कि यवर type करना है, और time जो रहता है, side right corner पे, timing जो चलता है, उसको तो आप करत ही मत देखिएगा, उसको देखेंगे ना, तो आपका time जो है, वो lapse होके distract आपको करेगा, और देखिए, scroll ये भी हो गया, mouse जो है, probably सबको भूल जाता है, ठीक है, तो इसलिए mouse से जैसे आप एक paragraph देख रहे हैं, उसको type कर रहे हैं, फिर mouse से scroll किये, तो वो खटाच से उपर जाता है, तो आप highlighted ने रहता, तो फिर उसको पकड़ नहीं पाएंगे, उसमें आपका time जाएगा, तो आपका सब कुछ मिला कि आपका जो eyes है, वो आपके computer system पे टिका होना चाहिए, जहां पे आप type कर रहे हैं, और देखिए, no time speed, मतलब अगर आप time देखेंगे, तो आपक report अंदर जाने के पहले, आपको जो भी करना है, fresh होना है, toilet करना है, या फिर पानी पिना है, सब कुछ आप बाहर, मतलब अंदर राके कर लीजे, उसके बाद एक बार अप अंदर जाएंगे, तो उसके बाद आपको बिना typing के उठने नहीं दिया जाएगा, चाहे तो आपने shift का exam होगा, तुरंट उसका analysis फिर पढ़ेगा, तो उसके लिए चैनल को subscribe कर लीजे, और दूसरे shift में भी उसका भी analyze करके shift में, चैनल पे वीडियो पढ़ेगा, तो आप से request है, चैनल को subscribe करिए, साथे साथ वीडियो को like और share जरूर करिए, दोस्तों, और current Qo daily की उस नाम से मेरा एक telegram channel है, उस पे quiz भी होता है, और PDF भी आपको मिल जाएगा, तो उसको भी आप जाके join कर लीजे, बाकी कल के लिए आपको best of luck friends, अच्छे से अपना exam दीजेगा, कोई भी stress मत लीजेगा, अपना अच्छे से करिएगा, all the best आपको कल के exam के लिए, बाकी जैसा होता है, आप हमारे उस telegram group में भी message करके बता सकते हैं, कि exam कैसा हुआ, question कैसा आया था, तो सब मिलाके overall यही है, कि जो है easy to moderate कह सकते हैं, इस paper exam के level को, चलिए, इस वीडियो के ही समाप्ट करते हैं, subscribe जरू कर लिजेगा, इससे motivation मिलता है, बाकी किसी भी notification के regarding, कोई latest update आता है, पढ़ subscribe जरू कर लिजेगा, बाकी मिलते हैं, next video में तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से paper दीजेगा, thank you my friends, best of luck.